हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बाल विकास शिक्षा शास्त्र का 30 क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक करें, जैसा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो ए है मानवीय सामर्थ्यों में परिवर्तन का परीक्षण करता है, बी है जीवन अवधि के दौरान व्यवहार की व्याख्या ढूंढेगा, सी है बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों के साथ तुलना करेगा, डी है किसी बच्चे की संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इस बात करती है किसी बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कल्पना शक्ति एवं अमूर्त चिंतन वाला बाल विकास की किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है? ए है शैशवावस्था में, बी है बाल्यावस्था के प्रारंभ में, डी है बाल्यावस्था के उत्तरार्ध में, सी है माफ कीजिए डी है किशोरावस्था में। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कल्पना एवं कल्पना शक्ति एवं अमूर्त चिंतन बाल विकास की किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो बात करती है कल्पना शक्ति एवं अमूर्त चिंतन बाल्यावस्था के उत्तरार्ध में प्रारंभ हो जाता है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल्यावस्था में शिक्षण होना चाहिए। ए बालक की क्षमताओं के अनुसार, बी है बालक की रुचियों के अनुसार, सी है उपयुक्त ए एवं बी दोनों, डी है शिक्षक की रुचि के अनुसार। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बाल्यावस्था में शिक्षण किस प्रकार का होना चाहिए। तो इसके बात करते हैं बालक की क्षमताओं के अनुसार और बालक की रुचि के अनुसार बाल्यावस्था में शिक्षण होना चाहिए। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी, उपयुक्त ए व बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करें दोस्तों के साथ में। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन है ए स्किनर का, बी है मैकडूल का, सी है वुडवर्थ का, पियाजे का। तो क्वेश्चन पूछा गया कि मनोविज्ञान आधारभूत शिक्षा का, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन किसने दिया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यह कथन दिया गया है स्किनर जी के द्वारा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालिकाएं भाषा विकास में बालकों से किस अवस्था में आगे रहती हैं? ए है किशोरावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है शैशवावस्था, डी है प्रत्येक अवस्था में। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालिकाएं भाषा विकास में बालकों से किस अवस्था में आगे रहती हैं। तो इसके बात करते हैं बालिकाएं भाषा विकास में बालकों से प्रत्येक अवस्था में आगे रहती हैं, चाहे वो शैशवावस्था हो, बाल्यावस्था हो, किशोरावस्था हो। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी, प्रत्येक अवस्था में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन है। ए है क्रो एवं क्रो का, बी है पियाजे, सी है स्किनर, डी है कॉलर। तो क्वेश्चन पूछा, कथन पूछा गया है व्यवहार में मतलब सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन किसने दिया है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे बात करती है यह कथन स्किनर जी ने दिया गया, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक बच्ची को उसके पिता चहलकदमी करा रहे थे। बच्ची जानती थी कि चिड़िया जैसी चीजें होती है, परंतु उसने कभी पतंग को नहीं देखा था। पतंग को देखकर उसने कहा चिड़िया को तो देखो। उसके पिता ने कहा यह पतंग है। यह उदाहरण दिखाता है। ए है सम्मिलन का, बी है समायोजन का, सी है संरक्षण का, डी है वस्तु का प्रदर्शन। तो ये क्वेश्चन बोला जा रहा कि एक बच्ची है और उसके पिता उसे चहलकदमी करा रहे हैं। बच्ची को यह पता है कि चिड़िया जैसी चीजें होती हैं, परंतु उसे पतंग के बारे में नहीं पता था। तो उसने आकाश में पतंग को उड़ते हुए देखा तो उसने कहा कि एक चिड़िया को देखो। तो उसके पिता ने कहा कि यह एक पतंग है। तो यह किस प्रकार का उदाहरण है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं यह सम्मिलन का उदाहरण है, तो आंसर में करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कैटल द्वारा संश्लेषित किए गए व्यक्तित्व शील गुणों की संख्या कितनी है? ए है तेरह, बी है पंद्रह, सी है सोलह, डी है चौदह। तो क्वेश्चन पूछा गया है कैटल द्वारा सील गुण जो गुण व्यक्तित्व के सील गुण की संख्या बताई गई है वो कितनी है। तो यहाँ पे कैटल के द्वारा जो विश्लेषित व्यक्तित्व सील गुणों की संख्या दी गई है वो सोलह है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मेरेडिथ के अध्ययन के आधार पर कहा जा सकता है कि सामान्य रूप से उन विचारों के बालक होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं। ए कम स्वस्थ एवं विकसित, बी है अधिक स्वस्थ एवं विकसित, अधिक स्वस्थ एवं कम विकसित, डी है स्वस्थ नहीं पर विकसित। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मेरेडिथ के अध्ययन के आधार पर कहा जा सकता है कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक जो कि किस प्रकार के होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जिसकी बात करती हैं सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं जो कि अधिक स्वस्थ और विकसित होते हैं, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए, माफ कीजिए बी हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा अधिक स्वस्थ एवं विकसित। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम की व्याख्या उस व्यवहार परिवर्तन के संबंध में नहीं की जा सकती है जिनका संबंध होता है। ए है जन्मजात प्रवृत्तियों से, बी है परिपक्वता तथा शरीर की अस्थायी स्थितियों से, सी है ए तथा बी दोनों ही, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम की व्याख्या उस व्यवहार परिवर्तन के संबंध में नहीं की जा सकती है जिसका संबंध होता है या किससे संबंध होता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं जन्मजात प्रवृत्तियों से और परिपक्वता तथा शरीर की अस्थायी स्थितियों से नहीं की जा सकती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी, ए तथा बी दोनों से ही। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम की मुख्य विशेषता है। ए है व्यवहार में परिसंशोधन, बी है प्रगतिशील व्यवहार की प्रक्रिया, सी है वह प्रक्रिया जो व्यक्ति को अच्छे अथवा बुरे के रूप में प्रतिस्थापित करती है, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम की मुख्य विशेषता क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, अधिगम में व्यवहार में परिसंशोधन करना और प्रगतिशील व्यवहार व्यवस्थापन की प्रक्रिया करना और वह प्रक्रिया जो व्यक्ति को अच्छे अथवा बुरे रूप से प्रतिस्थापित करती हो, तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम के संदर्भ में कहा जा सकता है कि ए है अधिगम एक प्रक्रिया है, बी है अधिगम प्रतिफल है, सी है अधिगम प्रक्रिया तथा प्रतिफल दोनों ही है, डी है अधिगम पर परिस्थिति में नहीं होता है। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम के संदर्भ में कहा जा सकता है या क्या कहा जा सकता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, अधिगम के संदर्भ में अधिगम एक प्रक्रिया होती है जो कि एक अधिगम प्रतिफल भी है। और यहाँ पे हम क्वेश्चन के अगर आंसर की बात करते हैं तो अधिगम प्रक्रिया तथा प्रतिफल दोनों ही होंगी, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक शिक्षक कक्षा में पढ़ाते समय किसी बिंदु को समझाने के लिए कई उदाहरण प्रस्तुत करता है। शिक्षक की यह प्रक्रिया निम्नलिखित में से व्यवहार के किस पक्ष के अधिगम विकास में सहायक है? ए संज्ञानात्मक पक्ष, बी भावनात्मक पक्ष, सी क्रियात्मक पक्ष, डी तीनों ही पक्षों में। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक शिक्षक है और कक्षा में पढ़ा रहा है और वह किसी बिंदु को समझाने के लिए कई उदाहरण प्रस्तुत करता है। शिक्षक की यह प्रक्रिया निम्नलिखित में से व्यवहार के किस पक्ष में अधिगम का विकास में सहायक होगी, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यह सहायक है। तो उसकी बात करती हैं, यह प्रक्रिया संज्ञानात्मक पक्ष, भावनात्मक पक्ष, क्रियात्मक पक्ष तीनों में ही काम करेगी, क्योंकि टीचर है जो कि कक्षा में पढ़ाते समय उदाहरणों का उदाहरण भी प्रस्तुत कर रहा है, जिससे कि बच्चों को समझने में आसानी होगी, भावात्मक तरीके से भी और संज्ञानात्मक तरीके से तरीके से भी, क्रियात्मक तरीके से भी। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा तीनों ही पक्षों में, डी आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण व्यवहार के संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित अधिक नहीं है? क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे। ए, प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत व्यक्ति टंकण कार्य करने लगता है। बी ए, कक्षा में व्याख्यान सुनाने के पश्चात विद्यार्थियों में प्रत्ययों के प्रति समझ या समझ उत्पन्न हो जाती है। डी है, माफ कीजिए, विद्यार्थी कक्षा में अध्ययन करने के उपरांत समाचार पत्र पढ़ लेता है। डी है, एक व्यक्ति फ्रेंच भाषा को सीखने के उपरांत फ्रेंच लेख का हिंदी में अनुवाद कर सकता है। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण व्यवहार की संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित अधिगम नहीं है। क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है और CTET में क्वेश्चन इस प्रकार की काफी आती है। तो पहले क्वेश्चन को बी केयरफुली पढ़ेंगे कि क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है और उसके उपरांत उसका आंसर देंगे। यहाँ पे तीन ऑप्शन इसका पॉजिटिव में है और एक नेगेटिव में है, और जो आंसर हमारा नेगेटिव में होगा ऑप्शन वही हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन हमारा नेगेटिव में पूछा गया है। तो इसकी बात करते हैं यहाँ पे प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत व्यक्ति टंकण टंकण कार्य करने लगता है, यह नहीं अधिगम में नहीं होगा, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी, माफ कीजिए ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत व्यक्ति टंकण कार्य करने लगता है, ये आंसर हो जाएगा, यही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? ए है बुद्धि, बी है सृजनात्मकता, सी है बुद्धि एवं सृजनात्मकता, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं, गिलफोर्ड ने सृजनात्मकता के बारे में समान अर्थ प्रस्तुत किया या अभिसारी चिंतन बताया है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ में शेयर करें दोस्तों साथ में। क्वेश्चन देखेंगे, अभिवृत्ति है ये एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है। बी एक ऐसी विशेषता जो व्यक्ति की योग्यता का परिचय है जिसे किसी प्रदत्त क्षेत्र में विशिष्ट प्रशिक्षण, ज्ञान अथवा कौशल से सीखा जा सकता है। सी है व्यक्ति की बीजभूत क्षमता जो कि विशिष्ट प्रकार की होती है। डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अभिवृत्ति क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, अभिवृत्ति एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो कि अनुभवों के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी और नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया व्यक्त करती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फ्राइड के मतानुसार हमारे वे ही अनुभव विस्तृत या विस्मृत हो जाते हैं जो ए दुखदाई होते हैं, बी ए सुखदाई होते हैं, ए अधिगम से संबंधित होते हैं, सी है डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन बोला कि फ्राइड के मतानुसार हमारे वे ही अनुभव विस्मृत हो जाते हैं जो कि दुखदाई होते हैं, तो आंसर बड़ा करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्ति के विकास में दो मूलभूत आवश्यकता है, प्रथम अभाव की आवश्यकताएं, द्वितीय शारीरिक एवं रासायनिक आवश्यकताएं। यह मत निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व सिद्धांतवादी ने प्रस्तुत किया है? ए है कार्ल रोजर्स, बी है इब्राहिम मैस्लो, सी है हेनरी ए मुरे, डी है महर्षि अरविंद। तो क्वेश्चन में मत पूछा गया है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्ति के विकास के में दो पहलू, दो मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं, यह है प्रथम अभाव की आवश्यकताएं, द्वितीय है शारीरिक एवं रासायनिक आवश्यकताएं। यह मत निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व सिद्धांतवादी ने प्रस्तुत किया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं, यह मत जो प्रस्तुत किया है वह कि इब्राहिम मैस्लो ने किया है, तो आंसर बड़ा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी हो जाएगा। करने की नहीं दिखाई दे रहा है तो थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। इब्राहिम मैस्लो के द्वारा प्रस्तुत किया था ये मत, दोबारा टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। नीचे दिए गए मनोवैज्ञानिकों में से व्यक्तित्व संबंधी लक्षणों अथवा गुणों को चार वर्गों यथा सामान्य गुण, अनोखे, विशिष्ट गुण, सतही गुण तथा स्रोत गुण में वर्गीकृत किया है। ए है जुंग ने, बी है अल्फ्रेड फोर्ट ने, सी है कैटल ने, डी है आइजेनिक ने। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि नीचे दिए गए मनोवैज्ञानिकों में से व्यक्तित्व संबंधी लक्षणों अथवा गुणों को चार वर्गों यथा सामान्य गुण, अनोखे, विशिष्ट गुण, सतही गुण, स्रोत गुण में वर्गीकृत किया है, तो यह किस मनोवैज्ञानिक ने किया है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसकी बात करती है, यह कैटल ने किया है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण सीखने के लिए उद्दीपन, मार्गदर्शन तथा दिशाबोध है, यह विचार निम्नलिखित में से शिक्षा शास्त्रियों में से किससे संबंधित है? A B O Smith, B A Clark, C A Merton, D A Thomas F Green. तो क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षण है जो कि सीखने के लिए उद्दीपन, मार्गदर्शन तथा दिशाबोध है, यह विचार निम्नलिखित में से किस शिक्षा शास्त्रियों में से संबंधित है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यह जो कि विचार दिया गया है वो वर्ट के द्वारा दिया गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण प्रक्रिया के तत्व या एलिमेंट्स होते हैं। ए है दो, बी है तीन, सी है चार, डी है पांच। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण प्रक्रिया या क्रिया के तत्व कितने होते हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं, शिक्षण क्रिया के जो तत्व होते हैं वो तीन होते हैं। तीन कौन कौन से होते हैं? शिक्षक हो गया, बच्चे और पाठ्य सामग्री। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस शिक्षा शास्त्री ने शिक्षण को अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया माना है? ए है जॉन डिवी ने, बी है फ्लेडर ने, सी है एडम्स ने, डी है राइवर ने। तो क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में से किस शिक्षा शास्त्री ने शिक्षण को अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया माना है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो किस शिक्षा शास्त्री माना गया है, जो कि यह है कि फ्लेडर ने माना है। तो आंसर यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर रहे हैं, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षार्थियों में शुद्ध एवं यथार्थ निरीक्षण एवं मापन करने की योग्यता के विकास हेतु निम्नलिखित में से उपयुक्त विधि है। ए है अन्वेषण विधि, बी है समस्या समाधान विधि, डी है प्रयोगात्मक विधि, सी है डी है प्रदर्शन विधि। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि विद्यार्थियों में शुद्ध एवं यथार्थ निरीक्षण मापन करने की योग्यता के विकास हेतु निम्नलिखित में से कौन सी विधि उपयुक्त है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं, इसमें से प्रयोगात्मक विधि सबसे ज्यादा उपयुक्त होगी। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारगत रूप में लिखना यह निम्नलिखित में से किस शिक्षण सोपान के अंतर्गत समाहित है? ए है शिक्षण नियंत्रण, बी है संगठन नियंत्रण शिक्षण संगठन, सी है शिक्षण योजना, डी है शिक्षण अग्रसर। तो क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारगत रूप में लिखना यह निम्नलिखित में से किस शिक्षण सोपान के अंतर्गत समाहित है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं, यह शिक्षण संगठन में समाहित होगा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूल्यांकन के क्षेत्र से अभिप्राय है। ए है विद्यार्थियों में शिक्षण शिक्षणोपरांत आए हुए व्यवहारगत परिवर्तन, बी है शिक्षण विषय वस्तु का शिक्षक द्वारा पूर्ण करना, सी है मूल्यांकन की भूमिका, डी है शैक्षणिक गतिविधियों को नियमानुसार मूल्य प्रदान करना। तो क्वेश्चन पूछा गया कि मूल्यांकन के क्षेत्र में या क्षेत्र के या मूल्यांकन के क्षेत्र से अभिप्राय क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करेंगे यहाँ पे कि विद्यार्थियों में शिक्षणोपरांत आए हुए व्यवहारगत परिवर्तन से मूल्यांकन से अभिप्राय है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष प्रक्रिया में संवाद के लिए प्रमुख रूप से आवश्यक है। ए है सौंदर्यपूर्ण है वातावरण, बी है आत्मीय वातावरण, सी है विभिन्नतापूर्ण वातावरण, डी है प्रजातांत्रिक वातावरण। तो क्वेश्चन पूछा गया कि कक्षा कक्ष प्रक्रिया में संवाद के लिए प्रमुख रूप से कौन सा या क्या आवश्यक है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो उसकी बात करते हैं प्रजातांत्रिक वातावरण, प्रजातांत्रिक वातावरण या सौंदर्यपूर्ण वातावरण सबसे अच्छा हुआ। अब यहाँ पे क्वेश्चन में आएगा कि बच्चे यहाँ पे सौंदर्यपूर्ण वातावरण लगाएं या फिर प्रजातांत्रिक लगाएं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे ऑप्शन प्रजातांत्रिक होता तो प्रजातांत्रिक लगाते, मगर यहाँ पे ऑप्शन प्रजातांत्रिक भी है डी में और ए में सौंदर्यपूर्ण पूर्ण वातावरण। अगर हम यहाँ पे करेक्ट आंसर देखा जाए तो ए हो जाएगा, क्योंकि ए में क्या है सौंदर्यपूर्ण वातावरण आ गया है और ए में प्रजातांत्रिक भी आता है और वहां का माहौल भी बहुत अच्छा होना चाहिए, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा वो ए हो जाएगा, सौंदर्यपूर्ण वातावरण होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अधिगम के पुनर्वलन सिद्धांत के प्रतिपादक हैं A S C L Clark, B A Clark, L Hull, C A Spearman, D A H Judd. तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम के पुनर्वलन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं यहाँ पे कि सी एल क्लार्क ने अधिगम पुनर्वलन का सिद्धांत दिया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालकों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 देश में लागू हुआ है। ए है 1 अप्रैल 2009, बी है 1 अप्रैल 2010, सी है 1 नवंबर 2009, डी है 1 नवंबर 2010। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालकों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम या अधिकार 2009 में देश में कब लागू हुआ था, यह क्वेश्चन पूछा है। राइट टू एजुकेशन के बारे में पूछा गया है। तो जो राइट टू एजुकेशन जो पारित हुआ था वो 2009 में पारित हुआ था और जो लागू हुआ था वो जो कि 1 अप्रैल 2010 में लागू हुआ था। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही शेयर करें दोस्तों के साथ में। समायोजित व्यक्ति की विशेषताएं हैं, ए है स्वयं एवं वातावरण के मध्य उचित संतुलन, बी है स्पष्ट एवं निश्चित लक्ष्य, सी है सामाजिकता की भावना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समायोजित व्यक्ति की विशेषता क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बात करते हैं यहाँ पे समायोजित व्यक्ति की विशेषता है जो कि स्वयं एवं वातावरण के मध्य उचित संतुलन बिठाना और स्पष्ट एवं निश्चित लक्ष्य प्राप्त करना या बनाना और सामाजिकता सामाजिकता की भावना रखना। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा उपरोक्त सभी डी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। बालक के समायोजन को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है, क्वेश्चन में नहीं है पूछा गया है। ए है शारीरिक अक्षमता, बी है भग्नाशय, सी है मानसिक द्वंद्व एवं तनाव, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक के समायोजन को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। और इस प्रकार के क्वेश्चन CTET में काफी आते हैं, तो पहले क्वेश्चन को बी के रूप में पढ़ेंगे और फिर उसके बाद उसका आंसर देंगे। तो यहाँ पे जो कोई बालक को प्रभावित करने वाला या समायोजित करने वाला कारक जो नहीं होगा, इनमें से जो कि उपयुक्त होगा इसमें से कोई नहीं। तो आंसर हमारा करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों सेशन हमारे यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो को ज़्यादा से लाइक करें, दोस्तों के साथ में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।